Hello everyone, welcome to agriculture adda247. I am Pratibha Sharma और आप डेली छः बजे मेरे साथ करते हो उड़ान एग्रीकल्चर की क्लासेस। तो शुरुआत करते हैं, पर शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे साथ हमारे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। ये रही आपके सामने अड्डा 24/7 की मोबाइल ऐप, जिसका लिंक जो है आपके चैट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप उस लिंक से इस ऐप को इंस्टॉल करते हो तो आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं, उन कॉइन्स को आप यूज़ कर सकते हो हमारे किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए या कोई भी टेस्ट सीरीज़ या we can say e books purchase करने के लिए आप यूज़ कर सकते हो। फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे करंट अफेयर्स हो गया, जॉब अलर्ट्स हो गए, इसके अलावा डेली सब्जेक्ट वाइज क्विजेज हो गए और इसके साथ ही हमारी कम्युनिटीज़ भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो आज का Class थोड़ा रिवीजन Class रहेगा, तो हम थोड़ा जल्दी जल्दी ये क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करने वाले हैं। First question, genetic engineering and approval committee belongs to, कौन सी कमिटी, uh, ये जो कमिटी है ये किसको बिलोंग करती है? Your options are ministry of agriculture, ministry of commerce, ministry of science of technology या ministry of environment and forestry. तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? D, ministry of environment and forestry को बिलोंग करती है genetic engineering and approval committee. अगला सवाल, In India, BT cotton is released for the commercial cultivation by GEAC during which year? मतलब कौन से ईयर में बीटी कॉटन को कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए रिलीज किया गया था इंडिया में? योर ऑप्शंस आर 1998 में, 2002 में, 2000 में या 2005 में। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ना, अ, 2002 में। ठीक है, 1996 में, अ, वर्ल्ड में की थी, 2002 में इंडिया में करा था कमर्शियल कल्टीवेशन। अगला सवाल, lower lip of an insect, जो इंसेक्ट का लोअर लिप है उसको क्या कहते हैं? Your options are A labrum, B mandible, C hypopharynx या डी लेबियम। तो जो मैंडिबल होते हैं वो ट्रू जॉज होते हैं, ठीक है, हाइपोफेरिंग्स भी नहीं होता है, लेबियम जो होता है वो सही कर, अ, आंसर आपका हो जाएगा, जबकि लेब्रम अपर लिप होता है, बिल्कुल लेबियम जो है वो आपका लोअर लिप हो जाएगा। अगला सवाल, Which of the following pest appears during later part of the crop season in paddy? Paddy के later part of season में कौन सा पेस्ट अपीयर होता है? Your options are A rice hispa, B rice thrips, C brown plant hopper या डी येलो स्टेम बोरर। तो लेटर पार्ट में कौन सा पेस्ट होता है? ब्राउन प्लांट हॉपर, ठीक है।
Next, double seed is a characteristic symptom of, जो डबल सीड फॉर्मेशन हो जाता है वो किसके अटैक की वजह से होता है, कौन इसको बनाता है? तो your options are A American bollworm, B pink bollworm, C spotted bollworm या डी नन ऑफ दीज। यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? पिंक वॉलवॉर्म डबल सीड बनाता है। Option B is the right answer. Next, scientific name of mustard aphid is, mustard aphid का साइंटिफिक नेम क्या होता है? Your options are A Lipaphis erysimi, B Bagrada cruciferarum, C Athalia lugens proxima या डी अडोंटोटर्मिस ऑबिसस। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा option number A, that is Lipaphis erysimi. इसके अलावा बैग्राडा क्रूसीफेरम पेंटेड बग का साइंटिफिक नेम है, Athalia lugens proxima mustard sawfly का साइंटिफिक नेम है एंड अडोंटोटर्मिस ऑबिसस टर्माइट का साइंटिफिक नेम है। Next, which of the following does not belong to Hemiptera order? इनमें से कौन सा हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग नहीं करता है? Your options are brown plant hopper, rice hispa, rice gandhi bug या ग्रीन लीफ हॉपर। कौन सा नहीं बिलोंग करता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बी, राइस हिस्पा कोलियोप्टेरा ऑर्डर का होता है, तो ये हेमिप्टेरा को बिलोंग नहीं करता है। Next question, grazed by cattle symptoms are caused by. Grazed by cattle, आपको ऐसा लगेगा कि कोई कैटल, कोई एनिमल जो है आपका फील्ड को बर्बाद करके गया है, वहां पे घास फूस खा के गया है, किसका सिम्टम होता है? Your options are A American bollworm, B army worm, C spotted bollworm या डी पिंक वॉलवॉर्म। यहां पर सही आंसर हो जाएगा option number B, that is army worm. Army worm grazed by cattle symptom cause करता है। Next question, which of the following indicates additive uh, genetic effect for the character in the line? Additive gene effect character in the line यानी पेरेंट्स में uh, कौन इंडिकेट करता है? Right answer is GCA, general combining ability parents के लिए करता है, स्पेसिफिक कंबाइनिंग एबिलिटी हाइब्रिड्स के लिए करता है। ठीक है, अगला सवाल, the concept of multiple factor hypothesis was given by. Multiple factor hypothesis का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? Your options are A Mendel, B Tschermak, D Nelson Ehle या डी बेंजर। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा मेंडल, फादर ऑफ Genetics हैं। शर्मेक ने रीडिस्कवरी की थी मेंडल के लॉस की। Nelson Ehle is the right answer C. इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था मल्टीपल फैक्टर हाइपोथेसिस का, दैट इज पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस का। ठीक है, ओके, सो uh, यहाँ पर बेंजर uh, जो हैं उन्होंने क्या दिया था? मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ जीन दिया था, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल, which of the following is a type of multigenic interaction? इनमें से कौन सा टाइप है मल्टीजेनिक इंटरेक्शन का? Your options are A lethal allele, B codominance, C epistasis या D A B O genotype.
मल्टीजेनिक यानी एक से ज़्यादा जीन्स प्रेजेंट है, एक से ज़्यादा जीन आपकी कहाँ पे प्रेजेंट होती है, एपिस्टेसिस में प्रेजेंट होती है। इसके अलावा एबीओ मल्टी एलील है, मल्टी जीन नहीं है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल, use of trap is dash method of pest control. ठीक है, ये, अ, अगर आप ट्रैप्स को यूज़ करते हो, पिछली बार आपने गलत किया था, जल्दी से बता दो, अगर आप ट्रैप्स को यूज़ करते हो तो वो कौन सा मेथड है पेस्ट कंट्रोल का। Your options are A biological method, B cultural method, C mechanical method या डी केमिकल मेथड। तो अगर यहाँ पर ट्रैप क्रॉप होता तो बिल्कुल आंसर इसका क्या हो जाता, ट्रैप क्रॉप होता तो कल्चरल मेथड आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ पे ट्रैप्स है तो ट्रैप्स को यूज करना आपका मैकेनिकल मेथड में आता है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। अगला सवाल, फेनवेलेरेट इज, ये क्या होता है? एक ऑर्गेनोफॉस्फेट होता है, ऑर्गेनोक्लोरिन होता है, कार्बामेट होता है या सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड होता है। तो क्या होता है ये? Option number D synthetic pyrethroid होता है। ये सारे क्वेश्चंस जो हैं मैं आपको करवा चुकी हूँ। टुडे इज सैटरडे, तो सैटरडे को हमारा वीकडेज की जितने क्वेश्चन रिवाइज हो सकते हैं वो हम करते हैं, तो ये फटाफट से उसके दिमाग में आंसर आ जाएँगे जिसने सारी क्लासेस लगाई हैं या रिकॉर्डेड देखी हैं, जिसने नहीं देखी है वो यहीं पर उसका रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, what is the E T L value for pink bollworm in cotton. ये मैंने अपनी कम्युनिटी में भी पोस्ट कर दिया है क्योंकि कईयों को, अ, डाउट था कि भाई 10% डैमेज बॉल होता है, ठीक है, और पिछले एडिशन में दिया भी गया है, लेकिन अब जो है वो चेंज हो गया है, it is 5% damage balls. ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। Then Beauveria brevis is a pest of, Beauveria brevis किसका पेस्ट है? Your options are A paddy, B maize, C sorghum या डी सोयाबीन। किसका मेजर पेस्ट है ये? ओवेरिया ब्रेसिस गर्डल बीटल होता है जो किसका पेस्ट होता है? मेजर सोयाबीन का पेस्ट होता है, आपको ये भी ध्यान में रखना है। Next, the stored grain insect pest also attacking in field days. इसमें से कौन सा ऐसा स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट है, यानी जो भंडार घर में आपका हार्वेस्टिंग के बाद आपने जो स्टोर करके रखा होता है वहां पर अटैक करता है और फील्ड में भी अटैक करता है, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पल्स बीटल। ठीक है, पल्स बीटल के साथ साथ आपका जो, अ, पोटैटो ट्यूबर मॉथ होता है वो भी, अ, फील्ड और स्टोर्ड दोनों कंडीशन में अटैक करता है। अगला सवाल, मेलन फ्रूट फ्लाई प्यूपेट्स, कहाँ पर प्यूपेट करती है मेलन फ्रूट फ्लाई? सॉइल में, स्टेम पे, फ्लावर्स पे या फ्रूट्स में? तो किस पे करती है ये? सॉइल में करती है pupate. Okay, is the right answer. Maize stem borer hibernates in which stage? जो मेज का स्टेम बोरर होता है वो विंटर स्लीप कौन सी स्टेज में करता है? एग स्टेज में, लार्वल स्टेज में, प्यूपल स्टेज में या एडल्ट स्टेज में? कौन सी स्टेज पे करता है? So the right answer is larval stage, larva की स्टेज पे करता है। ठीक है, hibernate. Next, which of the following is the social insect? इनमें से सोशल इंसेक्ट कौन सा है? Your options are A locust, B army worm, C grasshopper या डी टर्माइट्स।
कौन है सोशल इंसेक्ट? टर्माइट्स हैं। टर्माइट्स के साथ हनी बी भी होती है, एंट्स भी होती हैं, ठीक है। ये सारे के सारे सोशल इंसेक्ट्स होते हैं जिनकी कॉलोनीज बनी होती है ना। क्वीन अलग है, किंग अलग है, वर्कर अलग है, सोल्जर्स अलग हैं, तो इस तरीके से सोसाइटीज बनी होती हैं। अगला सवाल, Septicaemia is found in dash infected larvae. Septicaemia जो है, जो कि ब्लड पॉइजनिंग होती है, वो किसकी वजह से होती है? वो एनपीवी की वजह से होती है, न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस वायरसेस, बीटी की वजह से होती है, फंगस की वजह से होती है, या निमाटोड की वजह से होता है ब्लड पॉइजनिंग? किसकी वजह से होता है? जल्दी जल्दी, this is a revision class, जल्दी से आंसर कीजिए सारे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा B, that is BT cotton से जो इन्फेक्टेड लार्वाज होते हैं, बेसिकली पिंक वॉलवॉर्म के लिए इसको यूज किया जाता है, तो उसके लार्वा में क्या हो जाता है, ब्लड पॉइजनिंग हो जाती है, जिसको सेप्टिसीमिया कहा जाता है। Okay, next, grassy stunt virus is transmitted by, ये बहुत बार आता है, इसको कोई गलत नहीं करेगा और मैं बहुत बार करवा भी चुकी हूँ। योर ऑप्शंस आर नीला पर्वता ल्यूजन्स, थ्रिप्स टबाकी, वेमिसिया टबाकी या ट्रिपोराइजा इंसर्टुलस। तो यहाँ पर सही आंसर आ जाएगा आपका ए, है ना, नीला पर्वता lugens, that is brown plant hopper, जो later season of the growth में अटैक करता है। अगला सवाल, the best method for developing disease resistant plant is, सबसे बेस्ट मेथड क्या है डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट्स को डेवलप करने का? इंट्रोडक्शन, सिलेक्शन, हाइब्रिडाइजेशन या बैक क्रॉसिंग। कौन सा मेथड जो है सबसे बेस्ट होता है डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट्स को डेवलप करने के लिए? तो कौन सा होता है? बैक क्रॉसिंग मेथड होता है, बैक क्रॉस मेथड। इस बैक क्रॉस मेथड से एक दो और क्वेश्चन बनते हैं जो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले जब आप ए इंटू बी करते हो, ठीक है, कोई दो पेरेंट्स को क्रॉस करवाते हो आपस में और फिर वो एफ वन बनता है। जब आप इस एफ वन को किसी भी पेरेंट से, एनी ऑफ द पेरेंट, यानी चाहे ए से क्रॉस कराओ चाहे आप बी से क्रॉस कराओ, ए और B any of the parent से क्रॉस कराते हो, उसको कहा जाता है बैक क्रॉस। ठीक है, अब इस बैक क्रॉस में एक आपकी वैरायटी होगी जो वेल अडेप्टेड होगी, ठीक है, जो बहुत अच्छी होगी, सर्वगुण संपन्न होगी, उसमें एक कमी होगी और उस कमी को पूरा करेगा ये बी वैरायटी, जिसको हम डोनर पेरेंट बोलते हैं। और जो वेल अडेप्टेड वैरायटी है जिसको हमें बार बार यूज करना है उसको रिकरेंट पेरेंट बोलते हैं। और उसके अपोजिट डोनर को हम नॉन रिकरेंट पेरेंट भी बोलते हैं। ये दो तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपको ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि ओलिगोजेनिक करेक्टर्स या वन और टू स्पेसिफिक डिफेक्ट्स को ठीक करने के लिए कौन से मेथड को यूज करते हैं, तब भी आपका आंसर बैक क्रॉस ही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी।
अगला सवाल, in wheat hybrids are not popular because of, जो गेहूँ है उसमें हाइब्रिड्स पॉपुलर क्यों नहीं है? Because of costly seeds, availability of hybrid vigour, non availability of hybrid vigour या डिफिकल्टी इन इमेस्क्यूलेशन। बताओ इमेस्क्यूलेशन क्या होता है? Removal of the male part, ठीक है। इमेस्क्यूलेशन क्या होता है? Removal of, removal of male part, यानी पोलन या एंथर को आप रिमूव कर देते हो, क्या उसमें डिफिकल्टी आती है? हाँ, या सीड कॉस्टली होते हैं इसके? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, मैं आपको बता भी चुकी हूँ, the right answer is option number C, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आ, हमारा जो हाइब्रिड विगर है, हेट्रोसिस है, वो इतनी ज़्यादा नहीं होती है वीट के केस में। ओके, अगला सवाल, which of the following generate variability in clones, इनमें से कौन सा जनरेट करता है वेरिएबिलिटी इन क्लोन? सेग्रीगेशन की वजह से, अ, कुछ वेरिएशन आ जाती है क्लोन्स में, सिलेक्शन की वजह से आती है, म्यूटेशन की वजह से, या सभी की वजह से ही आ सकती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर म्यूटेशन, म्यूटेशन की वजह से वेरिएबिलिटी क्लोन्स में आ जाती है। अगला सवाल, certified seed has dash colour tag, certified seed का कलर टैग क्या होता है? Your options are A white, B azure blue, C green या D red. Colour tag certified seed का क्या होता है? एजूर ब्लू होता है। वाइट किसका होता है? फाउंडेशन सीड का होता है। Next, out breeding leads to the reduction in, out breeding से यानी क्रॉसिंग से किसमें रिडक्शन आती है? हेट्रोजाइगोसिटी में, होमोजाइगोसिटी में, पॉपुलेशन मीन में या नन ऑफ अबव। तो आउट ब्रीडिंग से आपकी किसमें आती है? होमोजाइगोसिटी में रिडक्शन आती है, हेट्रोजाइगोसिटी इंक्रीज होती है, क्योंकि out breeding is the form of cross pollination only, natural cross pollination. Which of the following is a genetic emasculation? Genetic emasculation किसको कहा जाएगा? मेल स्टर्लिटी को, फीमेल स्टर्लिटी को, सीड डॉर्मेंसी को या इन सबको? सो जेनेटिक इमेस्कुलेशन होता है कि, अ, जीन से ही, जेनेटिक, अ, से ही उसमें मेल पार्ट नहीं है, और किसमें नहीं होता है? मेल स्टर्लिटी में मेल पार्ट नहीं होता है। Okay, okay, next, in mass selection plants are selected on the basis of, mass selection में जो प्लांट्स होते हैं उनको किन बेस, किस बेस पे सेलेक्ट किया जाता है? प्रोजेनी टेस्टिंग के बेसिस पे, फिनोटाइप के बेस पे, जीनोटाइप के बेस पे या नन ऑफ द अबव। बताओ। सो फिनोटाइप होता है आउटर अपीयरेंस, कि बाहर से कोई कैसा दिखाई दे रहा है, आउटर अपीयरेंस, उसको कहा जाता है फिनोटाइप। जीनोटाइप होता है कि अंदर से जेनेटिक मेकअप कैसा है, अंदर से जेनेटिक मेकअप कैसा है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, कैपिटल टी कैपिटल टी है ना, capital T small T small T small T, ये सब कुछ जीनोटाइप है। आउटर अपीयरेंस मतलब डार्क, ठीक है, फेयर, टॉल, डवाफ, ये सब चीज़ें जो दिखाई देती हैं आपको, वो सब आपका फिनोटाइप होता है। और प्रोजेनी टेस्टिंग क्या होती है? प्रोजेनी टेस्टिंग में हम टेस्ट करते हैं कि प्रोजेनी जो है उसका जेनेटिक मेकअप कैसा है, तो वो हम प्योर लाइन के केस में टेस्ट करते हैं। मास सिलेक्शन के केस में हम डायरेक्ट फिनोटाइप के बेस पे सिलेक्शन कर लेते हैं प्लांट्स की। अगला सवाल, somaclonal variation is, somaclonal variation कैसी होती है? हेरिटेबल होती है, एनवायरमेंटल होती है, नॉन हेरिटेबल होती है या नन ऑफ दिस? तो कैसी होती है ये? नॉन हेरिटेबल होती है, ये ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। Then sugar cane breeding institute कहाँ पर लोकेटेड है? कोयम्बटूर, न्यू दिल्ली, कटक या अकोला? तो शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पर प्रेजेंट है? कोयम्बटूर में ये सिचुएटेड है, ठीक है, कोयम्बटूर में सिचुएटेड है। Then exchange of genetic material between non homologous chromosome, ये मुझसे किसी ने वीडियो भी पूछी थी कि होमोलोगस और नॉन नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम क्या होता है, ठीक है, एक बार फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। चलो, होमोलोगस क्रोमोसोम, होमो का मतलब होता है सेम, ठीक है, एंड दूसरी तरफ आता है हमारा नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम, जो सेम नहीं होते हैं। अब सेम किस कॉन्टेक्स्ट में नहीं होते हैं वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे सेम साइज होगा, ठीक है, सेम फंक्शन होगा, सेम क्रोमैटिड लेंथ होगी, ठीक है, सेम स्ट्रक्चर होगा। तो ऐसे क्रोमोसोम जिनका सेम साइज है, सेम फंक्शन है, सेम क्रोमैटिड लेंथ है, ये होता है क्रोमैटिड, ये दिस इज क्रोमैटिड, तो ये भी सेम होंगे इनके, ठीक है। इसके साथ से, सेम साइज होगा, सेम स्ट्रक्चर होगा, सब कुछ सेम होगा, उनको कह, कहा जाएगा होमोलोगस क्रोमोसोम। जिनका ये सब सेम नहीं होगा उनको कहा जाएगा नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम। और जो क्रॉसिंग ओवर होती है वो हमेशा कहाँ पर होती है? होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में होती है। तो क्रॉसिंग ओवर आंसर नहीं होगा। ट्रांसलोकेशन नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम में जब जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है तो उसको कहते हैं आप ट्रांसलोकेशन। तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। आपको कोई भी डाउट होगा तो आप जो है या तो कमेंट में लिख के पूछ लीजिए, ठीक है। आपको कोई शॉर्ट वीडियो या कॉन्सेप्ट समझना है तो हमने अभी शुरू किया है कि हम शॉर्ट वीडियो कॉन्सेप्ट्स दिया करेंगे, ठीक है। हमने आधे से दे भी रखे हैं, तो आप कमेंट में लिख दीजिए कि आपको कौन सा टॉपिक समझना है, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट है या बच्चों की असाइनमेंट देखनी है, आप एग्रीकल्चर बाय Pratibha Mam को ज्वाइन कर सकते हो। कैसे ज्वाइन करना है आपको, प्रोसीजर आपका वही रहेगा।
आपको अड्डा 24/7 की मोबाइल ऐप को इंस्टॉल करना है। ऊपर जहाँ ये एरो है यहाँ पे एग्रीकल्चर सेलेक्ट करना है, जैसे यहाँ किया हुआ है, वहाँ पे फिर आपको एक्सप्लोर ग्रुप पे जाना है और आपको हमारे सारे ग्रुप्स मिल जाएंगे। यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी यूट्यूब मैराथन का लिंक है, पीडीएफ है, कोई असाइनमेंट्स है, कोई मॉक टेस्ट है, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये हमारे यूट्यूब का शेड्यूल है, ठीक है, जो डेली चलता है, इसके अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस होती हैं। तो डेली क्लासेस ये चलती हैं, आपके MCQs इसमें कराए जाते हैं। वीडियो सेक्शन में आपको कॉन्सेप्ट्स मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट मिल जाएंगी हमारी, तो आप सबको चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा आपको हमारे कोई भी लाइव बैचेस चेक करने हैं, अगर आपको हमसे थ्योरी वाइज स्टडी प्लान के साथ जो है प्रॉपर स्टडी करना है तो आप गूगल पे जाइए, गूगल पे लिखिए अड्डा 24/7। यहाँ पर जो फर्स्ट आपका लिंक होगा अड्डा 24/7, या कई बार यहाँ पे Adda 24/7 India's largest learning platform भी खुला होता है, आपको इसको ओपन करना है। जैसे इसको ओपन कर लोगे यहाँ पे इस तरीके से प्रीफेस खुल जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ ऑल कोर्सेज पे जाना है। ऑल कोर्सेज पे जाते ही गवर्नमेंट जॉब exams में आपको एग्रीकल्चर सेलेक्ट करना है। डिफेंस के नीचे आपको एग्रीकल्चर दिख जाएगा। ये हमारे सारे बैचेज हैं जो अभी लाइव चले हुए हैं एग्रीकल्चर के, चाहे वो एएफओ हो, सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन हो, ठीक है, चाहे एफएसएसएआई हो, सीसीआई हो, नाबार्ड हो, एमएससी एंट्रेंस हो, ठीक है, जेआरएफ हो, टीए हो, UP triple S C AGTA, Rajasthan agriculture supervisor, सारे बैचेस जो हैं आपके यहाँ पर अवेलेबल हो जाते हैं। मान लिया अगर आप एएफओ की तैयारी कर रहे हैं तो ये है एएफओ का बैच जो कि 12 सितंबर से शुरू हो रहा है, 12 सितंबर से शुरू हो रहा है। आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है, बाय नाउ पे जाना है इस तरफ, बाय नाउ, और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए Y781A coupon code जो है यूज़ करना है। एक बार मैं इसको बड़ा करके भी लिख देती हूँ, Y781A, ये कोड यूज़ करके आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, 77% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और 3794 में आपको ये बैच मिल जाएगा। अगेन अगर आपने अड्डा 24/7 की मोबाइल ऐप इंस्टॉल किया, आपके पास कुछ कॉइन्स हैं, उनको यूज़ करके ये फीस जो है और भी कम हो जाएगी। अब इसमें मिलता क्या क्या है वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। तो आप हमारा कोई भी बैच लेंगे, ठीक है, कोई भी बैच लेंगे, सबसे पहले आपको उसकी लाइव क्लासेस मिलेंगी, ठीक है, two way interaction live classes मिलेंगी। अगर आपसे लाइव क्लासेस मिस हो जाती हैं तो आपको रिकॉर्डेड सेशंस भी कभी भी आप देख सकते हो, ठीक है। आपको जो नोट्स मिलेंगे आप उन नोट्स को प्रिंट करवा सकते हो, ठीक है।
उसके अलावा आपको टेलीग्राम पे ऐड किया जाएगा, ठीक है। उस टेलीग्राम पर आप कभी भी हमसे कोई भी डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। एग्जाम से पहले आपकी रिवीजन क्लासेस कंडक्ट कराई जाएंगी, ठीक है, रिवीजन क्लासेस कंडक्ट कराई जाएंगी। सिलेबस कंप्लीट होने के बाद भी आपकी रिवीजन क्लासेस होती हैं, लेकिन एग्जाम से जस्ट पहले भी आपकी रिवीजन क्लासेस हम कंडक्ट कराएंगे। इसके साथ ही आपको फ्री टेस्ट सीरीज तो मिलेगी ही, किसी भी बैच में आप एनरोल करते हो आपको उसके साथ उसकी रेलेवेंट फ्री टेस्ट सीरीज मिलती हैं और ई बुक्स भी आपको फ्री में मिल जाती हैं, आपको अलग से कोई सोर्स लेने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये सब आपके फीचर्स थे, ठीक है। कौन-कौन आपको पढ़ाता है वो आप यूट्यूब पे ही देख सकते हो और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए ये कूपन कोड लगा सकते हो, ठीक है। इसी के साथ हमारा आज का सेशन हम यहीं कंप्लीट करते हैं। जो भी क्वेश्चंस नए लगे हों उनको रिवाइज कीजिए, जो क्वेश्चन आपको लगा हो कि अब आपको आ गए हैं उनको छोड़ दीजिए, नए नए क्वेश्चंस रिवाइज कीजिए और एक एक हफ्ते बाद उनको रिवाइज करते रहिएगा। जो क्वेश्चन बिल्कुल डिफिकल्ट लग रहे हैं वो नोटबुक्स पे नोट डाउन कर लेना। Okay, bye bye, take care, all the very best and मिलते हैं नेक्स्ट Class में।